हलो दोस्तो मैं सूभी आज मैं आई हूँ राइपूर के काली बाडी चौक में जहांकि गनेश जी का पंडाल बना है सुना था मैंने बहुत ही सुन्दर बना है और खुब बड़ा सा बना एकदम भवविसा तो मैं सोची चलो क्यों न देखा जाए प्रवेश द्वार है यहां से अंदर जा रहें देखे बहुत ही अच्छा सुन्दर सजा है सारे लोग फोटो कीचवारें खड़े होके बस मैंने ने ने कीचवाया तो चलिए चलते हैं आगे और पंडाल के अंदर चलते हैं तो देखे चारो तरह प्लास्टिक के फोल से सजा है यह पंडाल यहां पे सामने लिखा है प्रवेश द्वार अब इधर चलते हैं यहां पे मिलेंगे हमें गणेजी के दर्सन होंगे तो चलिए भीड बहुत जादा है यहां लोग दिंधर आते हैं पंडाल दिंधर सुबा से रात तक चालू रहता है खुला रहता है सबाद हैं दर्जान करके जाते जाते हजारों की भीड में पब्लिक देली आती हैं यहां पे खाजकर सनी वार और रवीवार को बहुत ही ज़्यादा भीड रहती तो देखे गणिजी के दर्सन हो गए और ये गणपति के पामोरिया इनके साथ रिद्धी जी है शिद्धी जी कहा गई वह भी होंगी बाकी ब्रह्मा जी संकर जी सारे भग्वान देवी देउता है पुरा प्रितली है बहुत सुंदर बहुत बढ़ी मूर्ती थी बनी है ये और देखिए अब यहां पे बाहर निकलते हैं तो चारों तरफ पंडाल जैसे ही बना है इधर वो समीती वाले बै लिए बना है आज मैं सामने से देख रहे हैं बहुत ही अच्छा लगा इतनी ज्यादा खुशी हो रही थी देखिए जो मैं टीवी में देख रही थी वो मैं रीयल में देख रही है अईसा लग रहा था और आप उसके उपर भी जा सकते हैं सेड़ी बनी है आप मस्त घूम क जंडा भी लहला रहा है और यह दोनों ही साइट सीड़ी के सेल बने जिनमें लाइट जल रही है चली अब सेड़ी से उपर जाते हैं और चंद्रयान के चालते भी धूम के आते हैं तो फ्रेंड्स कैसा लगा आपको यह पंडाल चंद्रयान हम टीवी में तो देख ही रहते हैं और आज सामने से भी देख लिया है इसे देखने के लिए पब्लिक को 20-25 पब्लिक भेजते हैं और आप देख लिजे सामने से सारा चीज लकडी और टीन से बना हुआ है यह चंद्रयान और इसके जस्ट नीचे हम गणेश जी के दरसं करके आए है इसके नीचे गणेश बना है उसमें गणिस बुकपजी बैठी है तो बड़ा ही प्यारा लगा कुब अच्छा लगा इस सब चीज देखो तैसलों कि भार्ती होने में कितना गर्व है बहुत गर्व है मुझे भार्ती होने में अम मैवस वहां फोटो की चाने नहीं दे रहे थे फिर भी बहुत ल आप